नमस्कार किसान भाइयों, आज हम जिस फसल की बात करेंगे, जिस विषय की बात करेंगे, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि हम जो आज जो बागवानी से रिलेटेड जिस फसल की जिस की बात कर, कर रहे हैं, तो उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि हम जो जैविक विधि है उसी को अपनाएं और जैविक विधि से जो हमारी जो पैदावार है उसी को लें, ताकि हमारी जो फसल है वो एक अच्छी और एक गुणक फसल हो सके। तो जैविक विधि तो अपनाएं तो अच्छा रहेगा, और जिसमें आप केचुआ खाद वगैरह सभी इसी का यूज़ करें। जैविक रासायनिक विधि का तभी यूज़ करें तब आपकी फसल को बहुत ही ज़्यादा नुकसान पहुंच रहा है। उस वक्त अगर फसल नष्ट होती रहो या फिर ऐसी स्थिति हो कि पैदावार बहुत कम हो रही हो, तब आप अंत में जाकर रासायनिक विधि का उपयोग कर सकते हैं। तो आपको अब हम बताते हैं कि जो शिमला मिर्च है उसके अंदर आप कौन-कौन सी, अगर आप पैदावार अधिक लेना चाहते हैं, नॉर्मली अगर आपकी ज़मीन के अंदर सत्रह प्रकार के अगर तत्व मौजूद है तो आपकी हरी भरी फसल उपलब्ध होगी और अच्छी तरह खासी फसल आपको पैदावार देकर जाएगी। तो नॉर्मली ये तो सही है। अगर आपकी अगर नहीं हो रही है तो आपकी फसल के अंदर और आपकी ज़मीन के अंदर जो है वो तत्वों की कमी है, जिसकी वजह से आपकी फसल में प्रो-, प्रॉब्लम नज़र आती है। ऐसी बहुत सी प्रॉब्लम आपको नज़र आती है। तो उसके लिए आप अगर पहले तो आप जैविक विधि का उपयोग करें। शुरुआत में जब आप फसल करें उससे पहले आप केचुआ खाद, गोबर खाद की अधिक मात्रा में आप घेरें, ताकि आपकी इस ऐसी सिचुएशन आए ही नहीं। अगर वह फिर भी आपको अगर ऐसी सिचुएशन आती है तो आपको जो हम जो शुरू दवा बता रहे हैं, जो खाद बता रहे हैं, उसका आप इस्तेमाल करो। तो शिमला मिर्च की अगर आप बागवानी करते हो तो आपको उससे प्रॉफिट मिलेगा। इसी का आप शुरुआती तौर पर जिस तरह आप बुआई कर रहे हो उसी वक्त अगर एक खाद डालते हो तो आपको अधिक से अधिक पैदावार मिलेगी। गारंटेड है ये पैदावार आपको अवश्य मिलेगी, क्योंकि जो पोषण तत्वों की कमी होगी वो पोषण तत्व इनके माध्यम से आपको प्राप्त हो जाएंगे। तो हम बात करते हैं उनके पोषण तत्वों की और बात करते हैं कि उनकी कितनी मात्रा लेनी चाहिए, हर वो चर्चा करेंगे इस वीडियो में। तो हम शुरू करते हैं इस विषय को। तो मात्रा के अनुसार अब देखा जाए तो, तो N P K zero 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 पचास लें और आप कैल्शियम नाइट्रेट और बोरोन है, मैग्नीशियम, ये जो है वो इसका भी प्रयोग करें। बोरोन पाँच के जी ले लें एकड़ के अनुसार, और कैल्शियम नाइट्रेट है वो भी आप इनको पाँच पाँच के जी, तीनों को पाँच पाँच के जी आप ले सकते हैं। इन सभी का आप शुरुआती तौर पर मिश्रण करके आपकी खेती के अंदर डाल दीजिए, तो आपको जो पोषण तत्व है वो नॉर्मली इनसे प्राप्त हो जाएंगे। ज़मीन में जो एन पी के के जो है वो कुछ तत्व आपको यही मिलते, यही मिलेंगे, या फिर आप शुरुआत में एन पी के उन्नीस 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 भी डाल सकते हो, ताकि नॉर्मली जो है वो आपकी धरती को, धरती के माध्यम से पौधे को पोषण पूरे पूरा प्राप्त हो जाए। तो किसान भाइयों, आपसे रिक्वेस्ट है यही कि आप जैविक विधि से करोगे तो भी ये तत्व आपको प्राप्त होंगे। अगर आपकी ज़मीन में अगर नहीं है तभी आप इसका इस्तेमाल करें, अन्यथा इनका इस्तेमाल नहीं करें। तो किसान भाइयों, इस वीडियो में इतना ही था। मिलते हैं हम अगली वीडियो के अंदर।
तो तब तक के लिए राम राम। और अंत में आपसे गुजारिश है कि आप चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाएं। धन्यवाद। राम राम सा।